नमस्ते दोस्तों मैं कुरारिये आप सबका स्वागत करता हूँ आपके अपने यूट्यूब चैनल सत्यस सनातन में तो मित्रों आज का हमारा जो सब्जेक्ट रहेगा जो विशे रहेगा वो बहुत ही ज्यादा गंबीर है और पूरा भारत पूरा भारत ही नहीं अपितु विश्व के बहुत सारे ऐसे देश हैं जहां पर ये विशे चला हुआ है और हमारे खुद के मन में भी बहुत सारी भ्रहंतिया होती हैं और कई बार कॉन्फिक्ट पैदा हो जाता है कुछ व्याकरण के जो आचारी रहे हैं या व्याकरण के अध्यता जो रहे हैं या जिनको थोड़ी बहुत भी हिंदी की नौलिज होती है तो वहाँ और जो हमारे भक्त लोग होते हैं उनके बीच में भी कई बार इस बात को लेकर कॉन्फिक्ट हो जाता है कि शब्दों का चेयन हम किस प्रकार से करें जैसे कि मेरे पास में भी काफी सारे मैसे जाते हैं जिसमें के लिखा होता है रादे कृष्णा, रादे कृष्णा तो बात सिर्फ इतनी से नहीं है कि word क्या है, शब्द क्या है लेकिन बात ये है कि हम जिसके प्रती अपना सम्मान जदाना चाह रहे हैं वो क्या है? शब्दों की ही तो बात है मंत्रों उचारण जब हम करते हैं हवन जब हम करते हैं तो संस्क्रित के मंत्रों में ही हम उचारण करते हैं संस्क्रित के मंत्रों से ही हम हवन करते हैं जब स्तूती गान करते हैं जैसे कि अगर कोई दुर्गा की उपास नहीं क्यों ना कर रहा हो तो वो दुर्गा का ही तो नाम लेगा वो किसी अन्य का नाम नहीं लेगा तो अगर कोई शिव की स्तूती कर रहा है तो वो शिव का ही नाम लेगा इश्यडी कर लेगा, आगर कोई कृष्ण की स्तूती कर रहा है, तो कृष्ण का ही नाम लेगा, तो कि प्रोब्लम कहा आती है, जब हम विदेश्यों का थूख चाटने, ब मैं ब्लापर को मेहरा हैं, गाड़नि कचाई है, दो कि बात सब्सक्रत술 उसके उपर लिखा होता है राधे कृष्ण अब उसमें कृष्ण और राधा की फोटो बनी हुई है नीचे कुछ गुलाब के फूल बने हुए है और उपर लिखा है राधे कृष्ण तो मैं आपको बताना चाहता हूं कि थोड़ा सा भी एगर आपको व्याखन का ज्यान होग तो अकारांत अर्था जिस शब्द के अंत में अ अर्था जिसे की कृष्ण तो कृष्ण का अर्थ होता है यानि कि वो पुलिंग के लिए है अगर वो कृष्ण होता है आकारांत जिसको बोलते हैं तो वो स्त्री सूचक शब्द हो जाता है तो कृष्ण राधे कृष्ण अ तो आज हम इस राधे कृष्णा के विशय में ही थोड़ा सा विस्तार से हम बातचित करेंगे तो कृष्णा फिर है कौन अगर हम यह देखें कि कृष्णा कृष्ण नहीं है तो फिर कृष्णा है कौन तो actually ऐसा विशय आता है कि पुरानी कताओं में भी ऐसा बताया जाता है कि जब स्रीकृष्ण सुदर्शन चला रहे थे और सुदर्शन से उनकी उंगली कट गए थी हाला कि यह सभी बहुत अटपटा सा लगता है तो जब उनकी उंगली कट गई थी तो द्रौपदी दोड़ी दोड़ी आई थी और उन्होंने अपनी चुन्नी फाड़ करके उनकी उंगली के ऊपर एक पट्टी बांदी थी तो उस टाइम तलग कृष्ण द्रौपदी को ऐसा सिस्टर नहीं मानते थे लेकिन वो प्रथम ऐसा चरण था वो प्रथम ऐसा समय था जब कृष्ण ने कहा कि मैं तुमको अपनी बहन मानता हूँ तुम मेरी बहन हो और आज के बाद तुमको द्रौपदी के साथ साथ कृष्ण की बहन के नाम से जाना जाएगा तो कृष्णा शब्द वहां से आया अर्था जो कृष्णा है वो शब्द द्रौपदी का नाम है अब हमारे लोगों में कृष्णा शब्द क्यों इतना रदा परचलित है उसके उपर बात करते हैं ये शब्द इसलिए परचलित है क्योंकि जब स्कॉन आप सभी लोग जानत तो इस कौन ने स्री कृष्ण भक्ती के ऊपर बहुत ज्यादा परचार परसार किया है, उनके बहुत सारे टेंपल बनाये हैं, इस कौन के बहुत सारे मंदिर हैं, और उसमें विदेशी लोग जुड़े हुए हैं, तो विदेशी लोगों का जो हिंदी प्रनेंशेशन होता है वो बहुती ज्यादा खराब होता है, तो वो कभी भी हिंदी में ढंक से बात नहीं कर पाते हैं, तो वो क्या बोलते हैं, जब हम बोलते हैं के राधे कृष्ण, तो वो बोलते हैं, तो हम शब्दों की माया को नहीं समझ पाते हैं, हमको क्या लगता है, कि ये कृष्ण जो में represent कर रहे हैं तो राधा कृष्ण क्यों रुगमणी कृष्ण क्यों नहीं विशह यह भी उठता है कि क्या जो साथ फेरों में बंदकर आई है उसका कोई दोश है क्या आपका समाज इस बात को accept करता है कि जो उसकी पत्नी है जो उसके स्वधर्म को निभाने वाली है जो पाप कर दिया है जिसने पूरा जीवन अपने पती को समर्पित किया क्या उसने यह करके कोई पाप किया है क्या कहीं भी किसी भी मंदिर में क्रिश्ण के साथ रुकमिनी जी है क्या किसी दिवार के ऊपर व्रंदावन हो मतुरा हो कहीं पर भी क्रिश्ण के साथ उनकी पत्न का नाम है नहीं है हिंदू थोड़ा सा ज्यान देना देखो मैं कोई भी वीडियो लेकर आऊंगा वो बिल्कुल आफ दे ट्रैक होगी हो सकता है तुमारी भावनाए आहत हो जाएं लेकिन मैं किसी की भावनाओं के आहत होने से ज्यादा उनकी आई ओपनिंग के ओपर काम करता हूँ और थोड़ा सा ना प्रैक्टिकल हो के सोचो ये मत सोचो कि हमारी भावनाओं को आहत कर रहें मैं एक हिंदू हूँ कोई मुसलिम नहीं हूँ कि तुमारी भावनाए आहत करने के लिए मैं सिर्फ तुमारी आँके खोलना चाहता हूँ कि प्रैक्टिकली किसी चीज़ को कैसे समझें प्रैक्टिकली जब तलग तुम चीज़ों को नहीं समझोगे तुम वैसे ही अंदभक्त बने रहोगे तुम हमेशा बोलते हो सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय सत्य क्या है सनातन क्या है सनातन होता यूनिवर्सल टूथ लेकिन जो यूनिवर्सल टूथ नहीं है उसका हमारे धर्म में कोई भी काम नहीं है इसलिए यूनिवर्सल टूथ को अपनाओ और उसी के उपर हम काम कर रहे हैं तो इसलिए प्लीज बात को पहले पूरी सुनो, गुनो, समझो, फिर निर्णे करो. तो मैं बात कर रहा हूँ कि राधा जो शब्द है, वो ही क्यों क्रिश्ण के साथ में रुक्मनी क्यों नहीं? और अब मैं आना चाहता हूँ कि क्या तुम अपने जीवन में किसी प्रेमी का को ज़्यादा प्रिफरेंस देते हो या अपनी पत्नी को ज़्यादा प्रिफरेंस देते हो? क्या तुम जब भक्त होता है कोई भी भक्त हो शिव भक्त होता है तो शिव की तरह ही रहना उन्ही की तरह ही काम करना उनकी तरह ही उनके बताय हुए रास्तों को फॉलो करना चाहता है जो कोई राम का भक्त होता है वो राम के बताय हुए रास्ते को फॉलो करता है वो जितना भी उन्होंने पुर्शोत्तम श्री रामचंद्र जी ने जीवन में कारे की हैं वैसे ही कारियों को फॉलो करने का प्रियास करता है मा दुर्गा के जितने भी भक्त हैं उनके द्वारा किये गए कारियों को फॉलो करने का भरपूर प्रियास करता है योगेश्वर श्री कृष्ण के द्वारा किये गए कारियों को आप लोग जीवन में फॉलो क्यों नहीं करते हो और आप सब जानते हैं कि मैं किन कारियों को फॉलो करने की बात कर रहा हूँ भगवान सरे कृष्ण ने अगर अपने जीवन में इस कारियों को फॉलो किया है कि उन्होंने प्री मेरिटल अफेर और मैं साफ कहता हूँ हमारे आज कल के युवा, बहुत सारे युवा इस बात को बोलते हैं कि अगर हमारे भगवान, प्रिमैरिटल अफेर कर सकतें तो हम क्यों नहीं कर सकतें तो वो ही चीज है, इस चीज को विशेश ध्यान में रखना है कि मैं किसी भी धर्म की, मैं किसी संपरदाय की, कोई मान प्रतिष्ठा में हानी नहीं पहुचा रहा हूँ, लेकिन be practical, इस बात को समझो, कि अगर तुम ये समझते हो, कि भगवान श्री कृष्ण का, योगिश और श्री कृष्ण का, प्री मेरिटल अफेर था, इसको इंगलि से भरे जा रहा है, अभी मतूरा में सब सब बड़ा इसकोंड टेंपल बन रहा है, किस के उपर बन रहा है, क्या वहाँ पर भगवान श्री कृष्ण के साथ में रुकमनी जी को स्थान दिया जाएगा, नहीं दिया जाएगा, वहां किस को स्थान दिया जाएगा, वहां रा को मानने वाले हैं, और हम चलो उनके रास्ते पर चलते हैं, और चलो जाओ बेटा, तुम भी एक premarital affair चलाओ, क्योंकि राधाजी की दो बाद में शादी हुई, श्री कृष्णी की बाद में शादी हुई, क्या कोई माँबाप अपने बेटे को बोलेंगे, कि जाओ बेटा, क वो एक सच्चे प्रेम की एक दास्तान बन जाएगी, उसके बाद हम तुम्हारा रुकमणी के साथ में विवाह करवा देंगे, और किसी भी रुकमणी के साथ में जिसके साथ में तुम्हारा विवाह होगा, उसको हम बिलकुल नहीं पूछेंगे, जितनी भी श्रद्धा, जि जिसमें क्यों नहीं है, क्यों हम किसी भी बच्चे को जैसे ही वो प्री मेरिटल कहीं भी प्रेम करता है, प्रेमालाप करता है, प्रेम के तरफ बढ़ता है, तो क्यों आज भी खाप पंचायते उसके खिलाफ खड़ी हो जाती है, मैं जी सक्षेतर से आता हूँ, मैं मुझे फ जैसे ही किसी को पता लगता है कि उनकी लड़की किसी और लड़के के साथ में उनके माबाप के पूछे बिना या शादी से पहले किसी लड़के के साथ अफ़ेर में है तो उसकी पिटाई होती है कुटाई होती है इवन यहां तलग यहां तलग होता है कि उनको मार तक दिया जाता है यह हमारे जीन्स में क्यों नहीं है अभी कुछ लोग कहेंगे कि उस चीज़ को तो साड़े पांच जार साल हो गए अब हम बदल चुके हैं, नहीं बदले हैं कैसे नहीं बदले हैं मैं आपको बताता हूँ मैं जिस अक्षेत्र से आता हूँ, वो रणभूमी रही है हम जब साड़े पांच जार साल पहले कि अगर बात उठा कर देखेंगे तो इंदरपरस्त से भगवान सरीकृष ने जब कुरुक्षेत्र का युद लड़ने के लिए गए गए थे पहले चोटा पढ़ सकता है, तो उससे बहां आगे चले, आगे जाकर उनको कुरुक्षेत्र का अक्षेत्र मिला, जहां जाकर उन्होंने युद्ध किया और कुरुक्षेत्र और पूरा हरियाना और पूरा मुझफर नगर लेलो, सहरनपूर लेलो, मेरट, शामली, बागबत, बड़ोत, जिन जिन एरिया से उनका तालुकात रहा, जिस जिस एरिया में उनका युद्ध हुआ, उनकी भाशा ही बहुत तिक्षन होती है, तीवर हो हरियाना तलक के लोग थे, दिल्ली तलक के लोग थे, क्यूं थे, ये करांती भूमी रही है, ये करांती भूमी क्यूं रही है, ये करांती भूमी इसलिए रही है, क्योंकि यहां साड़े पाच जार साल से जो दिल्ली का ख्षेत्र है, दिल्ली के आसपास का ख्षेत्र है, स पास्तलक जीवित क्यों नहीं है। एक अच्छा योगी बनना चाहता हूँ, तो मैं स्वामी राम देव जी को फॉलो करूँगा, उनके जैसे ही जीवन चरिया चलाने की कोशिश करूँगा, उन्हीं के तरह ही मैं साड़े तीन बजे उठूँगा, सुभे योग प्रणयाम करूँगा, उसके बाद मैं जाकर के आयुरुवेद के बारे मैं अध्यान करूँगा, उसके बाद मैं जाकर के देश विदेश के बारे मैं अध्यान करूँगा, अर्तशास्तर के बारे मैं अध्यान करूँगा, मैंनेजमेंट के बारे मैं अध्यान करूँगा, क्यो नहीं करूँगा मैं? अगर मैं उन सब ची क्या उनको follow करो क्यों नहीं कहते हैं हम हमने पूरे धर्म को अपने हिसाब से बना रखा है कि जहां हमको flexibility लगती है जहां हमको अपने लिए अच्छा लगता है वही धर्म गुसेड़ दो वही भगवान सिर कृष्ण की बात को गुसेड़ दो इसी प्रेमालाप के चकर में गली नुकड पर आपकी भगवत कता सुरू होती है उसी भगवत कता के अंदर उनका अशलील चितरन किया जाता है अशलील चितर उके रहे जाते हैं आपको अशलील भाशन संभाशन अशलील गीत सुनाए जाते हैं और मैंने पिछली अपनी वीडियो में भी कहा था कि जिस प्रकार से कहा जगया है भागवत में यह बात लिख्य हुई आप उठा कर देख लीजिए लिखा हुआ है कि जब भगवान स्री कृष्ण गोपियां नहा रही थी तो उनके कपड़े उठा कर लेकर चले गए अगर यह भागवत खथा कोई सुनता है तो उसके दिल पर क्या गुज़रेगी अगर कोई नया नया धर्म प्रेमी हो तो या विधर्मी लोग हमारे धर्म के उपर कितना आखशेप करते हैं वो आप लोगों को शायद नहीं पता है तो हम क्यों नहीं फॉलो कर रहे हैं क्या हमारे दिमाग में ये बात क्लिक नहीं करती है कि क्या वास्तों में ऐसा था क्या वास्तों में रादा थी और अगर रादा थी तो उसको फॉलो करना चाहिए और अगर रादा नहीं थी तो उसको पूरी तरीके से नकारना चाहिए और मातारुकमेणी और भगवान स्रीकृष्ण योगेश्वर श्री कृष्ण के आदर्शों का पालन करना चाहिए मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि यदी अगर भागवत की कथा को हम सामने ले करके चलेंगे तो आप किस तरीके से बता सकते हैं कि भागवत कथा के नुसार ही उनकी जीवन शैली चली होगी भगवान सरी कृष्ण जो चार वेदों के ज्याता थे जो छेंदर्शनों के ज्याता थे जो उपनिश्यदों के ज्याता थे जो खुद में एक सत्य शोधक थे जो इतने बड़े वैज्यानिक थे जो इतने बड़े विचारक थे जो तिने बड़े तारकिक थे वो कैसे बिना पढ़े लिखे मैं इसी क्यूं कह रहा हूँ कि बिना पढ़े लिखे उसका कारण है और उसका कारण ये है कि भागवत में लिखा है कि जब बचपन में थे तो डांडिया रास करते थे वो गाएं चराते थे, वो गोवर्धन परवत उठाते थे, वो शेशनाग मारते थे, जब उस सारे काम करते थे, तो संदीपनी मुनी के गुरुकुल में पढ़ने कौन गया था, तो मुझे किसी ने कहा, क्यों किसी गुरुकुल में पढ़ने नहीं गए, वो तो क्योंकि भग कहां से आया तो कहते हैं वो तो गुरुकुल में मिला था तो कम मिला था तो क्या गुरुकुल में पढ़ने के लिए अपने जीवन के अंतिमशनों में गए थे किस समय गए थे वो पढ़ने के लिए तो मेरे मित्रो बात बहुत सारी है और बात से बात निकलती आती है और एक पूर्थ पंडित लोग जिन लोग ने हमारे धर्म का सर्वनास कर दिया है सत्यानास कर दिया है उन्होंने किस परकार से घुमा फिरा करके गीता का जो संदेश है वो अपने हिसाब से दिया है ताकि उनकी दुगांदारी चलती रहे इसके उपर एक नेक्स्ट वीडियो हमारी आएगी लेकिन मेरी फिर से दुबारा से आप सभी से करवद ब्रार्थना है कि हमारा जो सत्य सनातन धर्म है उसको सनातन अर्थात यूनिवर्सल टुथ की तरह लेकर चलो ऐसा ना हो कि हम कुछ भी गपोड़ा किसी के सामने छोड़ दे और वो फिर हमारे उपर हसे और हम ह हसी के पातर नहीं बनते मित्रो हमारा धर्म हसी का पातर बनता है और जब कोई धर्म की हानी होती है जब नुकसान होता है तो मनुष्य अपने अस्तित्व से गिर जाता है और अस्तित्व हीर व्यक्ति का जीवन हमेशा निरर्थक होता है अतयव अपने धर्म की रक्षा के लिए सदा सरवदा सत्य का ही पालन करो और जो सत्य है जो सनातन है जो वैदिक है उसी धर्म का पालन करो अतव मित्रो सभी मेरे साथ बोलें सत्य सनातन वैदिक धर्म की जय नमस्ते